सभी मित्रों को ओम नमः शिवाय। मैं ज्योतिषाचार्य पंडित मंगल पांडे ABNN में आप सभी भक्तजनों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आइए सर्वप्रथम महादेव के नामों का स्मरण करें, उनके चरणों का ध्यान करें। हरि ओम। आत्मा त्वं गिरिजामतिं सहचरा प्राणशरीरं गृहं पूजा ते विषयोपभोगरचना निद्रा समाधि स्थिति संचार पदयो प्रदक्षिण विधि स्तोत्राणि सर्वा गिरो यत्तत् कर्म करोमि तदखिलं शंभो तवाराधनं, शंभो तवाराधनम्। देवादिदेव महादेव की कृपा समस्त भक्तजनों के ऊपर बनी रहे, आयु आरोग्यता की प्राप्ति हो। आज इस वीडियो में मैं समस्त भक्तजनों को तीन मुखी रुद्राक्ष के बारे में बताने जा रहा हूं। कहा गया है कि तीन मुखी रुद्राक्ष का हम किस प्रकार से धारण करें, उसका क्या फल होता है। तीन मुखी रुद्राक्ष को भगवान ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों देवों का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए पहनना चाहिए। वैदिक ज्योतिष के अनुसार मंगल ग्रह को तीन मुखी रुद्राक्ष का स्वामी माना गया है। तीन मुखी रुद्राक्ष को धारण करने से कुंडली से मंगल ग्रह का जो क्रूर दोष है, मंगल ग्रह का जो अनिष्ट प्रभाव है, वो शीघ्र अतिशीघ्र दूर हो जाता है। इस रुद्राक्ष को विद्या प्राप्ति के लिए भी धारण किया जाता है। कहा जाता है, बहुत सारी हमारी माताएं कहती है कि गुरुजी, मैं हमारे बच्चों को पढ़ने के लिए मैं बहुत अच्छे अच्छे स्कूल में बहुत सारे ट्यूशन लगा रखा हूँ, लेकिन हमारे बच्चों को पढ़ने में मन नहीं लगता है। तो उन सभी माताओं और बहनों को मैं बता दूं कि अगर जिन भी बच्चों को शिक्षा में मन नहीं लगता, उन्हें उत्तम विद्या की प्राप्ति के लिए आप तीन मुखी रुद्राक्ष का धारण अवश्य करें। इसके धारण करने से तन और मन दोनों शुद्ध होता है। तीन मुखी रुद्राक्ष का जो धारण करने की विधि है वो किस प्रकार से है, मैं सभी दर्शकों को बताऊं कि तीन मुखी रुद्राक्ष धारण करने से पहले इसे आप गंगाजल या कच्चे दूध से शुद्ध करें। इसके बाद आप हनुमान जी की एक प्रतिमा अथवा चित्र के सामने धूप अगरबत्ती या किसी हनुमान जी के मंदिर में जाकर करके आप धूप अगरबत्ती जला कर करके उस रुद्राक्ष की और भगवान हनुमान जी की पूजन अर्चन करें। इसके बाद हनुमान जी को आप लाल पुष्प अर्पण करें और मंगल देव के बीज मंत्र का आप जप करें। मैं आपको एक बार बीज मंत्र बता दूं, ओम क्राम क्रीम क्रोम शह भौमाय नमः। इस मंत्र का आप अधिक से अधिक कम से कम 108 बार जप करें। और मैं इस रुद्राक्ष के मंत्र को बताऊं, ओम क्लीम नमः। इसका 108 बार जप करने के पश्चात आप रुद्राक्ष को धारण कर सकते हैं। इस विधि को करने के बाद कौन से दिन कौन से नक्षत्र में आप रुद्राक्ष को धारण करें, मैं यह बताऊं। मृगशिरा, चित्रा, घनिष्ठा नक्षत्र में अथवा मंगलवार को प्रातःकाल इस रुद्राक्ष को आप धारण करें। इसके धारण करने मात्र से आपके जो कुंडली में मंगल ग्रह अनुकूल हैं, मंगल ग्रह को क्रूर ग्रह भी कहा जाता है, तो मंगल ग्रह का जो अनिष्ट प्रभाव है उससे आपको शीघ्र अतिशीघ्र छुटकारा मिलेगा। शीघ्र अतिशीघ्र सारे कुंडली के जो मंगल ग्रह के दोष हैं उससे छुटकारा मिलेगा और हनुमान जी देवाधिदेव महादेव की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। और अगर आपके बच्चों को अच्छी शिक्षा की प्राप्ति नहीं हो रही है तो शीघ्र अतिशीघ्र उनको पढ़ने में और अधिक मन लगेगा और वो अपने शिक्षा को प्राप्त करेंगे। इस प्रकार की और भी बहुत सारी जानकारियों के लिए आप बने रहें ABNN के साथ। नमस्कार।